Hello guys, welcome to all next fame. आज हम डिस्कस करने वाले हैं रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स, यानी कि rajyon ka punargathan आज हम पढ़ने वाले हैं। किस तरीके से नए राज्य फॉर्म किए गए उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे, कौन सी कमेटी बनाई गई, ये सभी पॉइंट्स जो हमसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उन सभी पॉइंट्स को भी हम एक एक करके समझने वाले हैं। यदि हम बात करें स्टेट्स यानी कि राज्य, आप लोगों को पहली अनुसूची में यह दिया ही हुआ है कि भारत के कितने स्टेट्स हैं, 28 स्टेट्स, 8 यूटी है। तो यूनियन टेरिटरी और स्टेट्स के बारे में दिया हुआ है। अब जैसे जैसे चेंजेस होंगे, नए स्टेट्स का फॉर्मेशन होगा, तो वहां पर पहली अनुसूची में भी चेंज किया जाएगा। यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब हम आते हैं रीऑर्गेनाइजेशन ऑफ स्टेट्स यानी राज्यों के पुनर्गठन में। तो क्या हुआ कि अलग-अलग भाषा, हम देखें अगर बिहार यूपी की बात करें तो बिहार यूपी में लगभग 3 कोस 4 कोस पे भाषाएं बदलती रहती है। तो क्या हर एक भाषा के लिए अलग-अलग गांव को अलग-अलग राज्य बना दे? यह उस टाइम की डिमांड हो रही थी कि भाषा के आधार पर राज्यों का बंटवारा कर दिया जाए, राज्यों बनाए जाए। तो उसके लिए क्या बनाया गया, S K Dhar_Committee. पहली कमेटी कौन सी थी, S K Dhar_Committee बनाई गई। अब एसके धर क्या थे, यहां पर इलाहाबाद उच्च न्यायालय के रिटायर्ड जज थे। क्या थे ये, इलाहाबाद उच्च न्यायालय के रिटायर्ड जज थे। इनके अध्यक्षता में 4 मेंबर्स की एक कमेटी बनाई गई। 4 मेंबर्स की एक कमेटी बनाई गई जिसके अध्यक्ष कौन थे, एस, एस के धर थे। अब इन्होंने अपनी रिपोर्ट कब सौंपी, 1948 में इन्होंने अपनी रिपोर्ट सौंपी और इन्होंने लैंग्वेज को आधार नहीं माना, लैंग्वेज के बेस पे, लैंग्वेज के बेस पे इन्होंने स्टेट का रीऑर्गेनाइजेशन रिफॉर्मेशन इन्होंने मना कर दिया, यानी कि नए राज्य बनाने के लिए इन्होंने मना कर दिया। इन्होंने एक बात कही कि यहां पर हमें एडमिनिस्ट्रेशन को देखना होगा, प्रशासन को देखने के साथ हमें नए राज्य बनाने होंगे, बट लैंग्वेज के बेस पे हम नए राज्य का फॉर्मेशन नहीं कर सकते। तो इसके बाद अब क्या हुआ कि कांग्रेस ने क्या किया कि JVP Committee बनाई। जेवीपी, अब कांग्रेस की हम बात कर लें तो कांग्रेस की स्टैब्लिशमेंट कब हुई थी, तो 28 दिसंबर, 28 दिसंबर 1885 को कांग्रेस की स्टैब्लिशमेंट हुई थी। अब इसकी स्टैब्लिशमेंट किसने की थी, एलन ऑक्टावियन ह्यूम ने। इसके पहले अध्यक्ष कौन होते हैं, तो व्योमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो JVP Committee बनती है। जे से क्या हो गया, जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू।
वहीं वी की हम बात करें तो वल्लभ भाई पटेल, वल्लभ भाई पटेल। वहीं पी से क्या है? पट्टाभी सीतारमैया। क्या है? पट्टाभी सीतारमैया, सीतारमैया। ये तीन लोगों की मेंबर्स बनी JVP Committee. अब इस कमेटी ने उन्नीस सौ उनचास में अपने रिपोर्ट दिए। ये भी बनी कब भाई? दिसंबर 1948 में ये बनती है। अब रिपोर्ट इसने दी है उन्नीस सौ उनचास में। इसने भी क्या किया, लैंग्वेज के आधार पर स्टेट का फॉर्मेशन करने से मना कर दिया, यानी कि राज्यों का बंटवारा नहीं किया जाएगा भाई भाषा के आधार पे, इन्होंने मना किया। अब यहां पर क्या होता है कि साउथ में हम बात करें, यानी कि साउथ इंडिया, तो साउथ इंडिया में प्रोटेस्ट तेज हो गए कि हमें नए स्टेट्स की मांग जो हो रही थी उसके लिए और नए स्टेट्स बनाए जाए। तो वहीं क्या होता है कि उन्नीस सौ बावन में, कब? उन्नीस सौ बावन की यदि हम बात करें तो पंद्रह दिसंबर, पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बावन में किसकी मृत्यु हो जाती है? पोट्टी श्री रामुलु की मृत्यु हो गई। यहां पर किसकी? पोट्टी श्री रामुलु, श्री रामुलु की मृत्यु हो जाती है। और ये लीडर थे, बहुत ही बड़े लीडर थे। अब ये लोग क्या कर रहे थे वहां पर कि आंध्र प्रदेश की मांग कर रहे थे, नए स्टेट की मांग कर रहे थे। अब इन्होंने ये मांग क्यों उठाई थी कि आंध्र प्रदेश वह राज्य बनाया जाए कि जो लोग तेलुगु बोलते हैं, क्या बोलते हैं? तेलुगु बोलते हैं, वो राज्य बनाया जाए आंध्र प्रदेश। यानी कि ये तमिलनाडु से अलग होना चाहते थे, मद्रास से अलग होना चाहते थे। तो जो तेलुगु बोलते थे वो क्या बना? आंध्र प्रदेश बना। क्या बना भाई? आंध्र प्रदेश बनता है। अब ये कब बना? तो इनकी जो मृत्यु हुई उन्नीस सौ बावन में, पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बावन को पोट्टी श्री रामुलु की मृत्यु हो जाती है आमरण अनशन के द्वारा, यानी कि हंगर स्ट्राइक के द्वारा इनकी मृत्यु हो गई पोट्टी श्री रामुलु की। अब इनकी मृत्यु के बाद प्रोटेस्ट और तेज हुआ। अब इन्होंने कितने दिन का आमरण अनशन किया भाई? तो छप्पन दिन का आमरण अनशन किया था। कितने दिन का? छप्पन दिन का आमरण अनशन। आप लूसेंट में देखेंगे तो आपको अट्ठावन मिल सकता है, बट छप्पन यहां पर राइट आंसर है। तो छप्पन दिन का इन्होंने आमरण अनशन किया, उसके बाद इनकी मृत्यु हो गई पोट्टी श्री रामुलु की पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ बावन को। और यहां पर अब नए राज्य का निर्माण होता है एक अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन को आंध्र प्रदेश बनता है और आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य था। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन था, तो वह था आंध्र प्रदेश। यह आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है और तेलुगु भाषी लोग थे आंध्र प्रदेश के। तो ये उन्नीस सौ तिरपन की कहानी हुई। अब ये स्टेट बना तो और स्टेट भी इसी तरीके से मांग करेंगे, तो उसके लिए कमेटी बनाई गई। उन्नीस सौ तिरपन में क्या बनाई गई? एक कमेटी बनाई गई और यह कमेटी कौन सी थी? Fazal Ali committee. Fazal Ali committee उन्नीस सौ तिरपन में इसको बनाया गया, फजल अली कमेटी को, कि आप जांच करें कि किस तरीके से स्टेट का फॉर्मेशन हो, रीऑर्गेनाइजेशन हो, स्टेट्स का पुनर्गठन किया जाए स्टेट्स का। तो इस कमेटी में कितने मेंबर थे? तीन मेंबर थे भाई। कितने? तीन मेंबर थे, जिसमें फजल अली इसके अध्यक्ष थे और दो मेंबर कौन से थे? तो के एम के एम पनीकर, के एम पनीकर इसके मेंबर और हृदयनाथ कुंजरू, यहां पे एच एन कुंजरू, हृदयनाथ कुंजरू और फजल अली, के एम पनीकर, ये तीन मेंबर थे यहां पर फजल अली कमेटी में। अब क्वेश्चन पूछता है एग्जामिनर्स कि फजल अली कमेटी में कौन मेंबर नहीं थे? फजल अली, के एम पनीकर, एच एन कुंजरू और यहां एक दे दिया आपको जवाहरलाल नेहरू। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? जवाहरलाल नेहरू। तो कोई डीपली नहीं है भाई, एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आपको मैं बता रहा हूं। तो इस तरीके से हम पढ़ते चले और क्वेश्चंस को हम देखते चलेंगे तो बहुत ज्यादा फायदा होगा। नहीं तो आप कहोगे सर डीपली पढ़ा देते हैं, डीपली क्वेश्चन पूछ लेते हैं और आपने डीपली पढ़ाया नहीं। तो के एम पनीकर, ये तीनों नाम आपने याद रखने हैं। अब इसने अपनी रिपोर्ट कब सौंपी? उन्नीस सौ पचपन में इसने अपनी एक रिपोर्ट सौंपी। अब रिपोर्ट सौंपने के बाद इसने किस आधार पर पुनर्गठन की बात कही? तो इन्होंने लैंग्वेज के जो आधार पर इन्होंने माना बेस, बट एक स्टेट एक language, one state one language को इन्होंने क्या किया? रिजेक्ट कर दिया। इन्होंने चार बातें कही जिसके तहत राज्यों का पुनर्गठन किया गया। क्या थी वो? फर्स्ट, आपको यूनिटी को, इंडिया की यूनिटी स्ट्रेंथ को ध्यान में रखते हुए आपको पुनर्गठन करना होगा, राज्यों का निर्माण करना होगा। तो यूनिटी आपने देखना होगा। सेकंड क्या कहा इन्होंने कि लैंग्वेज यानी कि भाषा और संस्कृति को भी देखना होगा, भाषा और संस्कृति को भी देखना होगा। साथ के साथ इन्होंने तीसरी पॉइंट क्या कही? इकोनॉमी, इकोनॉमी के बेस को भी देखना होगा, साथ के साथ हमने एडमिनिस्ट्रेशन को भी देखना होगा। एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि वहां प्रशासनिक व्यवस्था किस तरीके से की जाए उसको भी देखना होगा, फाइनेंशियली देखना होगा, फाइनेंशियली देखना होगा। फोर्थ पॉइंट इन्होंने क्या कहा कि लोगों का विकास कैसे हो सके और साथ साथ देश का डेवलपमेंट कैसे होगा उसको भी देखना होगा। Welfare of people, welfare of each state, each state, peoples and nation कैसे होगा, इन सब के आधार पे ही हम क्या कर सकते हैं, स्टेट का फॉर्मेशन कर सकते हैं। अब Fazal Ali committee जो थी, Fazal Ali committee ने रिपोर्ट दी 1955 में, और यहां से Fazal Ali committee के बाद क्या बनता है, फिर रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आता है। अब ये कब आता है, 1956 में। तो State Reorganisation Act कब आया, 1956 में, यह बात आपने याद रखनी है। और सातवां अमेंडमेंट, सातवें संशोधन, सेवेंथ अमेंडमेंट 1956 में किया गया, जिसके आधार पर इसमें क्या कहा जाता है कि भाषा के आधार पर जो स्टेट का रिफॉर्मेशन होता है यानी कि पुनर्गठन किया गया, वह पहली अनुसूची में डाली जाती है। पहली अनुसूची में क्या बताया गया, कितने स्टेट और कितने यूनियन टेरिटरी हैं, यही बात तो कही गई, यही बात आपने याद रखनी है। तो ये पॉइंट्स थे Fazal Ali committee के। अब इसी के आधार पर क्या बनाया जाता है आपका, यदि हम बात करें महाराष्ट्र की, महाराष्ट्र और गुजरात की, तो ये दोनों राज्य भी ऐसे बने। तो महाराष्ट्र और गुजरात कब बनते हैं, तो ये 1 मई 1960 को क्या बना महाराष्ट्र, और 1 मई 1960 को ही क्या बना था गुजरात। जो गुजराती बोलते थे वो गुजरात बना, जो मराठी बोलते थे वो महाराष्ट्र बना। क्लियर है? अगर लैंग्वेज के आधार पर ही सब कुछ चेंज किया जाता, अलग अलग राज्य बनाए जाते, तो बिहार यूपी में बहुत सारे राज्य बन सकते थे। ऐसे और स्टेट्स भी हैं जहां पर बहुत ज्यादा राज्य बनाए जा सकते थे, बट Fazal Ali committee ने इन चार पॉइंट्स को रखा जिसके आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किया गया। तो ये सभी अहम पॉइंट्स आप लोगों के लिए जिनको आपने याद रखना है। तो यहां से इतने क्वेश्चन पूछे जाते हैं State Reorganisation Act से, और इस Fazal Ali committee के बाद कितने स्टेट और यूनियन टेरिटरी बने थे वह आप याद रखेंगे कि कितने यूनियन टेरिटरी और स्टेट बने। तो चौदह स्टेट्स, चौदह स्टेट्स बनाए गए और छह यूटी बनाई गई इस Fazal Ali committee के तहत। सो गाइज ये था आज का लेक्चर, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। So guys best of luck, share and subscribe next fame. पढ़ते रहिए और अपनी एग्जाम के लिए इस तरीके की तैयारी करिए कि एग्जाम में मार्क्स लाना है, एग्जाम को क्वालिफाई हमने करना है। Thank you very much.